दोस्तों नमस्कार, Language Science चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सबसे बड़ी खबर जो निकल कर सामने आ रही है कि Google ने कीबोर्ड में अपना वो Angika language को ऐड कर दिया है। मतलब कि अब आप ट्रांसलेट भी कर सकते हैं Angika language में। और ये सबसे बड़ी जीत है अंगिका भाषियों की। जो लोग भी मैथिल अलगाववादियों को या फिर वैसे मैथिल MC लोगों को भींगा जूता उनके मुंह पर मारना चाहते हैं, तो उनको आप लोग ये वीडियो भेज सकते हैं, ताकि उनको ये पता चल सके, जो लोग अंगिका भाषा को मैथिली जैसी नई नई और आ, मतलब कि जिस लैंग्वेज को कोई नहीं जानता एक विशेष जाति को छोड़कर, उसकी बोली बताते हैं, उन लोगों को पता चले कि अंगिका भाषा बहुत पुरानी और बहुत समृद्ध भाषा है। और आज हम लोगों के कारण अंगिका भाषा Google के कीबोर्ड तक आ चुकी है। वो दिन दूर नहीं जब अंगिका भाषा को हम लोग आठवीं अनुसूची में भी शामिल करवा देंगे। अंगिका भाषा जो है इंटरनेशनल लेवल पे ऑलरेडी जानी जा चुकी है। कैसे, इसको मैं बता देता हूँ। अंगिका भाषा को नेपाल सरकार एक भाषा मानती है, भारत में झारखंड सरकार एक भाषा मानती है, भारत में बिहार सरकार साहित्य अकेडमी अंगिका पर चला रही है, भारत सरकार खुद अंगिका भाषा को कंसिडरेशन में रखी हुई है कि ये इसे भाषा मान सकती है, रिजेक्ट नहीं करी है उसने। और सबसे बड़ी बात, यूनेस्को जो कि एक वर्ल्ड हेरिटेज है का दर्जा देता है, वो खुद अंगिका को एक इंडेंजर्ड लैंग्वेज मानता है। इस कड़ी में सबसे बड़ा नाम जो जुड़ गया है वो ये है कि अब Google भी अंगिका को एक लैंग्वेज मानता है। इसका प्रूफ ये रहा, आप कीबोर्ड पर जाएंगे, ये जिस तरह का कीबोर्ड आपको दिख रहा है ब्लैक वाला, उस पर जाएंगे, ये जो इंग्लिश लिखा हुआ है आपको, ये इस पर आप टैप करेंगे। ये क्या हो गया, जब आप ये इंग्लिश जो लिखा हुआ है इस पर टैप करेंगे तो फिर आपको यहाँ पे एक लैंग्वेज सेटिंग नाम का एक ऑप्शन दिखेगा ये। तो आपने क्या करना है, उस लैंग्वेज सेटिंग के उस पर जाना है और फिर आपको ऐड कीबोर्ड का ऑप्शन आएगा। ये है ऐड कीबोर्ड। इस ऐड कीबोर्ड के ऑप्शन पर आपको जाना है और सर्च लैंग्वेज का ऑप्शन आएगा। ये है सर्च लैंग्वेज। इस सर्च लैंग्वेज पर आप अंगिका लिखेंगे।
अंगिका जैसे आप लिखेंगे, सर्च करेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पे ऑलरेडी अंगिका सर्च में आ चुका है। मतलब गूगल एक तरीके से अंगिका को एक लैंग्वेज मान चुका है। अंगिका एक लैंग्वेज है। आप जैसे ही अंगिका सेलेक्ट करेंगे, आपको देवनागरी वाला कीबोर्ड आपको दिख जाएगा। आप इसे यहाँ पर से डन कर देंगे। अब इसके साथ क्या होगा कि लैंग्वेजेस के ऑप्शन में जहाँ पे अभी इंग्लिश आ रहा है, हिंदी आ रहा है, उसके साथ फिर बांग्ला है और तरह तरह की भाषाएं हैं, उसमें आपको लैंग्वेजेस के ऑप्शन में आप ये देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है लैंग्वेज, लिखा हुआ है लैंग्वेज, और यहाँ पे अंगिका। मतलब गूगल, गूगल अंगिका को एक लैंग्वेज मानता है। और ये सारे मैथिल अलगाववादियों के मुंह पर और जीडी पर एक करारा तमाचा है। अभी भी इन लोगों के पास टाइम है, समय रहते ये लोग सुधर जाएं, अंगिका को डायलेक्ट बताना बंद करें। आप ये देखिए, इसके साथ की ही जो और लैंग्वेज थी, जैसे कि बज्जिका, देखिए यहाँ पे एक चीज़ और लिखा हुआ है अंगिका, ये क्या हो जाता है साला। अभी देखिए वो आ नहीं रहा है, हालांकि मैं उसका स्क्रीनशॉट लगा दूंगा। तो जैसे मैं बज्जिका लिखता हूँ, जो कि इसी के साथ की एक लैंग्वेज है, अगर इसको लिखता हूँ तो देखिए बज्जिका नाम से कोई लैंग्वेज नहीं है, बज्जिका नाम से कोई भी लैंग्वेज गूगल ने ऐड नहीं करी है। इसका मतलब क्या हुआ कि बज्जिका अब लगभग लगभग ख़त्म हो चुकी है। फिर जब आप मगही लिखेंगे तो मगही इंडिया और मगही नेपाल दोनों ही मगही ऐड हो चुकी है। इसका मतलब ये है कि मगही भाषा इंडिया और नेपाल दोनों जगह बोली जाती है, और जो लोग नेपाल की मगही को मैथिली बता रहे हैं वो लोग भी सुधर जाएं जल्द से जल्द। इसके साथ अगर आप भोजपुरी लिखें तो भोजपुरी आपको मिल जाएगी, भोजपुरी मिल गई। तो बिहार से तीन चार लैंग्वेज जा चुकी है। पहली लैंग्वेज जो है अंगिका, Angika जा चुकी है, दूसरी लैंग्वेज मगही, भोजपुरी, ये सब लैंग्वेज जा चुकी है। ये बहुत बड़ी बात है और बहुत ही, बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर सामने आई है कि Angika को Google ने लैंग्वेज मान लिया है। इसी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार। आंगी भाषा, Angika भाषा जिंदाबाद। मैथिल अलगाववादी लोग मुर्दाबाद, तुम लोग गांड मराओ।